बात कर रहे हैं बैद्यनाथ के vatgajankush ras की। अगर आप sciatica या गृध्रसी की समस्या से परेशान हैं, जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, अगर आपकी कमर के नसों में तेज दर्द बन रहा है और वह दर्द कमर से होता हुआ आपकी थाई की ओर बढ़ रहा है, पैरों की ओर बढ़ रहा है, कभी-कभी दर्द अत्यधिक ज़्यादा हो रहा है, तब आपको मान लेना चाहिए कि आपको sciatica या गृध्रसी हो गया है। sciatica को ही गृध्रसी के नाम से जानते हैं। vat rog एवं गृध्रसी अर्थात की sciatica में बैद्यनाथ के vatgajankush ras का काफ़ी अच्छा प्रभाव देखने को मिलता है। अगर आप किसी वैद्य की सलाह से बैद्यनाथ के vatgajankush ras का सेवन सुबह शाम एक एक गोली शहद के साथ करते हैं, तब निश्चित ही आपका sciatica समाप्त हो जाएगा और आपके शरीर में कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई वात स्थिति बन रही है, अर्थात वात नामक बीमारी आपको बन रही है, कहीं भी आपको जोड़ों में दर्द बन रहा है, मांसपेशियों में दर्द बन रहा है, नसों में दर्द हो रहा है, रक्त रक्त संचार बिगड़ चुका है जिसकी वजह से आपको मस्कुलर पेन बन रहा है, तब ऐसी स्थिति में आप बैद्यनाथ के vatgajankush ras का सेवन सुबह शाम शहद से किसी आयुर्वेदिक वैद्य की सलाह से कर सकते हैं, तब आपको sciatica एवं गृध्रसी में अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। आयुर्वेद सार संग्रह में लिखा गया है कि अगर आप baidhyanath vatgajankush ras का प्रयोग sciatica के लिए करते हैं, तब आहार विहार अर्थात कि खान पान पर विशेष ध्यान देकर अगर आप आयुर्वेद वैद्य आयुर्वेदिक वैद्य की सलाह से vatgajankush ras का सेवन sciatica के लिए करते हैं, तब सप्ताह भर में अर्थात एक सप्ताह में आपकी sciatica की समस्या समाप्त हो जाएंगी और आप पहले के समान फुर्तीले और तंदुरुस्त हो जाएंगे। दोस्तों, वैसे मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, यह vatgajankush ras ज़्यादा महंगी दवा नहीं है। लगभग सिक्सटी टू रुपीस में आपको यह चालीस गोली के टैबलेट में उपलब्ध होता है, अर्थात सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी इस vatgajankush ras को खरीद करके सेवन कर सकते हैं। अगर आप लंबे समय से sciatica की समस्या से परेशान हैं, तब किसी वैद्य की सलाह से आपको vatgajankush ras का सेवन सुबह शाम शहद से करना चाहिए। I hope मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है। Thank you.